Hey friends, welcome to last moment tuitions. मेरा नाम अद्वैत है और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं optical fiber केबल। अब इसके हमने दो पार्ट्स बनाए हैं, तो पहले स्टार्ट करते हैं पार्ट वन से। पार्ट वन में कुछ हमने इसके पार्ट्स कवर किए हैं और पार्ट टू में इसका जो लेटर पार्ट है वो कवर किया है। ठीक है, तो पहले पार्ट वन से स्टार्ट करते हैं। तो तुम लोग के सामने एक तुम लोग को वायर दिख रहा होगा या केबल दिख रहा होगा, वो है अपना optical fiber. तो इसके बेसिकली तीन इसको हम बाइसेक्ट कर सकते हैं। बाहरी जो इसका आउटर लेयर है वो इसकी प्रोटेक्टिव कवरिंग है जो हर एक केबल में होती है। अंदर इसका एक ग्लास क्लाइडिंग है। अब ये जो क्लाइडिंग है ये टोटली ग्लास से नहीं बना हुआ है, ये प्लास्टिक और ग्लास का थोड़ा मिक्सचर वाला एक एलिमेंट है, उससे ये क्लाइडिंग बनी है ताकि जो अंदर की लाइट रेज है ना वो बाहर ना आ पाए और इसके अंदर ही रहे जो अपना ग्लास कोर है उसके। और जो अपना ग्लास कोर है उसके थ्रू अपन कंडक्ट करते हैं अपना डेटा। ठीक है, अब आ जाते हैं थोड़े इसके डेफिनेशन पे। तो the digital signals, अब पहले ही वर्ड में यहां बोल दिया है डिजिटल सिग्नल्स। अब ये एनालॉग सिग्नल्स नहीं भेजता है, जो अपने कोएक्सियल थे उसमें भी एनालॉग सिग्नल्स भी जाते थे, डिजिटल भी जाते थे, पर इसमें सिर्फ डिजिटल जाता है। ठीक है, तो digital signals are transmitted in the form of intensity modulated signal. मतलब इंटेंसिटी मतलब जो लाइट को हम कैसे मैनिपुलेट कर सकते हैं उसके इंटेंसिटी से, कभी कम ज्यादा कम, तो उस बेसिस पे उसको मॉड्यूलेट किया जाता है डेटा को और फिर इसके थ्रू ट्रांसमिट किया जाता है। तो जो डिजिटल सिग्नल्स होते हैं वो optical fiber केबल के थ्रू कैसे करते हैं हम ट्रांसमिट, उसको इंटेंसिटी वाइज मॉड्यूलेट करके। ठीक है, अब light is launched into the fibre at one end using a light source such as a LED और लेजर। अब जो इंसिडेंट हमको लाइट देनी है वो या तो हम एक एलईडी के थ्रू या तो एक लेजर के थ्रू देते हैं। ठीक है, अब आ जाते हैं इसके डेटा ट्रांसमिशन पे। तो डेटा ट्रांसमिशन कैसे हो रहा है, ये अपना ट्रांसमीटर है, उसके पास एक लाइट सोर्स है, इसने इसको डेटा भेजा, उस डेटा को इसने इंटेंसिटी वाइज मॉड्यूलेट किया, फाइबर के थ्रू ट्रांसमिट किया। वहां पे रिसीवर एंड पे इस प्रोसेस को उल्टा प्रोसेस करने के लिए, जैसे मॉड्यूलेट को डीमॉड्यूलेट करने के लिए अपने पास एक फोटो डायोड है जिसपे वो प्रिंट होगा अपना लाइट जो इंसिडेंट होगा, उसके बाद रिसीवर उसको मतलब डिकोड करेगा और उसको वहां मैसेज या डेटा जो है वो मिल जाएगा। ठीक है, तो for data transmission the transmitter must be capable of inducing data bits 0 to 1 into the light source. अब ये इसका रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, ये इसको 0 to 1 में और उसको इंटेंसिटी वाइज मॉड्यूलेट कैसे करना है वो इसको ये प्रोवाइड करे 0 to 1 bit में, मतलब बाइनरी में करके अपना डेटा इसको प्रोवाइड करे, फिर ये उसको इंटेंसिटी वाइज मॉड्यूलेट करके ट्रांसमिट कर सकता है। अब रिसीवर एंड पे क्या होता है, एक फोटो डायोड होता है जो इस लाइट को वापस डेटा बिट्स में कन्वर्ट करता है। यहाँ पे डेटा बिट्स को लाइट में कन्वर्ट करके भेजा, फिर यहाँ पे जो लाइट आई उसको वापस डेटा बिट्स में डिकोड करके रिसीवर के पास पहुंचा दिया। अब आ जाते हैं इसके सोर्सेस पे। तो जो ये लाइट सोर्सेस है इसको बेसिकली हमने दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। पहला है अपना लाइट एमिटिंग डायोड और दूसरा है अपना इंजेक्शन लेजर डायोड। अब इन दोनों में बेसिक फर्क क्या है, हमने वापस इनकी बात क्यों निकाली है? तो सोर्सेज भी ना इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं जब तुम्हारा डिस्टेंस, कितने डिस्टेंस पे तुम कम्युनिकेशन कर रहे हो वो जब तुम उस बारे में सोचते हो। तो जब तुम लाइट एमिटिंग डायोड के बारे में सोच रहे हो तो उसका ये फीचर है कि वो एक पर्टिकुलर डिस्टेंस तक ही सीमित है। मतलब अगर तुमको छोटा कम्युनिकेशन करना है, छोटे डिस्टेंस पे कम्युनिकेशन करना है, तब तुम्हारा एलईडी यूज होगा। वो long communication, long distance communication में फेल हो जाएगा क्योंकि उसकी उतनी इंटेंसिटी नहीं होती है। उसी जगह पे जो लेजर होता है वो काफी दूर तक ट्रेवल कर सकता है, जैसे तुम लोग भी जानते हो ये उसका फीचर है। तो वो कहाँ एप्लीकेबल है, जहां लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन करना है। तो ये दो बेसिक लाइट सोर्सेज में इसके डिफरेंस है। अब आ जाते हैं थोड़े से इसके फिजिकल या इसके फिजिक्स पे कि principle of light propagation in a fibre, के प्रोपोगेट कैसे होता है। तो ये अपना इंसिडेंट रे है, ये अंदर टकराते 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 बाहर जाता है रिसीवर के पास, वो जो फाइबर केबल देखा था। तो अब ये लेयर कौन सी होगी अपनी क्लैडिंग लेयर, इसके ऊपर अपना प्रोटेक्टिव लेयर है वो इधर दिखाया नहीं है। तो क्लैडिंग लेयर का एक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है N2 और अंदर जो कोर है अपना उसका एक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है N1, ठीक है। अब ये जो तुमने एक लाइन देखी है ब्लैक सी, इसका हमने एंगल लिया है क्रिटिकल एंगल, मतलब फाई ऑफ सी। तो ये क्या बताता है कि अगर ये एंगल हुआ, मतलब अगर क्रिटिकल एंगल हुआ तुम्हारा, तो क्या होगा, जो तुम्हारा लाइट रे ना वो इसके थ्रू बाहर चला जाएगा, मतलब वो लॉस हो जाएगा। मतलब एक पर्टिकुलर पे हमको उसको ऐसा बेंड करना है कि वो टकराए और अंदर रिफ्लेक्शन हो, और इस पर्टिकुलर फिनोमेनन को हम बोलते हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। तो जितना ज्यादा इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा ना टोटली, उतना तुम्हारा डेटा लॉस कम होगा। अगर तुमने इन केस ज्यादा इंक्लाइन ना करते हुए काफी शार्प एजेस रखे, तो ऐसा हो सकता है कि अगर तुम क्रिटिकल एंगल से कम कर दोगे तो वो जो तुम्हारा डेटा है वो सीधा बाहर ट्रांसमिट हो जाएगा क्लैडिंग में, और क्लैडिंग तो ट्रांसमिट नहीं करेगा, वहां पे से अपना डेटा लॉस हो जाएगा। तो यही चीज यहाँ पे कंडीशंस में बोली है। पहले देख लेते हैं ये किसका कंडीशन है। तो this total internal reflection happens if the following conditions are satisfied. तो वो कौन सी दो कंडीशन है? पहला है the glass fibre must have a refractive index which is higher than the cladding, मतलब इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो इससे बड़ा होना चाहिए। तो N1 should be greater than N2, ताकि जो रेस है वो अंदर ही रहे, इसके अंदर तक ही रहे, ठीक है। The angle of incidence, मतलब ये जो है एंगल ऑफ इंसिडेंस फाई है, should be greater than phi c।
क्यों? क्योंकि वो तो रीजन मैंने बता दिया ना, नहीं तो बाहर चला जाएगा वो, ठीक है। तो और क्रिटिकल एंगल का फॉर्मूला क्या है, sine of phi c is equals to N2 upon N1। तो इनकेस तुम लोग को एग्जाम में आया क्रिटिकल एंगल फाइंड करना है तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, sine inverse of N2 upon N1। N2 और N1 क्या है, अपने रिफ्रेक्टिव इंडाइसेस है, ठीक है। तो ये तो प्रिंसिपल हो गया कि अंदर हो क्या रहा था, ठीक है। अब चलते इसके कैरेक्टरिस्टिक्स पे। तो फाइबर ऑप्टिक के क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, पहले से स्टार्ट करते हैं। Fibre optic cable can provide extremely high bandwidth in the range from 100 Mbps to 2 Gbps। जहां तक हमने कोएक्सियल के वीडियो में देखा था वो मैक्स टू मैक्स अपने को 10 Mbps दे रहा था, यहाँ पे तो शुरुआत ही 100 Mbps से हो रही है। तो तुम लोग कंपेयर कर सकते हो कि ऑलमोस्ट 10 टाइम्स ये ज्यादा एफिशिएंट है, ज्यादा तुमको डेटा रेट प्रोवाइड कर रहा है। तो ये इसका एक कैरेक्टरिस्टिक है, इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक। सेकेंड है, fibre optic cable has much lower attenuation and carry signal to longer distance without using repeater. अब ये बहुत एक इंपॉर्टेंट पार्ट आ जाता है अपना कम्युनिकेशन में कि हमको रिपीटर्स जितने कम हो सके उतने कम लगाने हैं और जितना ज्यादा लॉन्ग डिस्टेंस कवर कर सके उतना ज्यादा कवर करना है। तो फाइबर ऑप्टिक हमको ये चीज प्रोवाइड करता है। क्यों? क्योंकि अगर हमने उसके कंडीशन सेटिस्फाई कर दिए, उसकी शर्तें मान ली कि भाई इंसिडेंट एंगल जो है वो क्रिटिकल एंगल से बड़ा रखो ताकि तुम्हारा टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो, तो अगर इनकेस ऐसा हो रहा है तो रिफ्लेक्ट होते होते काफी दूर, काफी लंबे डिस्टेंस तक तुम उसको ट्रेवल करवा सकते हो विदाउट यूजिंग रिपीटर्स। ये इसका एक कैरेक्टरिस्टिक्स है। आगे, the cost of fibre optic cable is more than the others. ये थोड़ी इसकी बुराई है, लेकिन ये काम भी उतना प्रोवाइड कर रहा है ना तुमको। अब इसका जो मटेरियल है, इसका जो इंस्टॉलेशन है, उसका ओवरऑल कॉस्ट काफी महंगा पड़ जाता है बाकी अपने केबल्स से, ठीक है। इसका इंस्टॉलेशन भी डिफिकल्ट और टीडियस है, मतलब इसको बहुत ज्यादा एक्सपर्टीज लगता है, ऐसा नहीं कि कोई भी इलेक्ट्रिशियन आगे कर सकता है उसको, थोड़ा सा एक एक्सपर्टीज, थोड़ा एक्सपीरियंस लगता है इस केबल को हैंडल करने में, ठीक है। फिफ्थ वाले पे आ जाते हैं, fibre optic cable is not affected by EMI, electromagnetic interference होता ही नहीं है, and can be use in areas where high voltages are passing by. मतलब बहुत सारे वायर्स हैं उस एरिया में भी तुम इसको आराम से यूज कर सकते हो, क्योंकि इंटरफेरेंस अंदर आने का कोई वो ही नहीं है चांस, क्योंकि ये लाइट वेव्स में फॉर्म हो रहा है, वहां पे एनालॉग सिग्नल्स है, तो ये दोनों का कुछ मेल आएगा ही नहीं। वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स पास हो रहे हैं, इसमें तुम्हारे लाइट सिग्नल्स पास हो रहे हैं, तो इंटरफेरेंस होने का कोई चांस ही नहीं है, ठीक है। तो ये तो हो गए फाइबर ऑप्टिक्स के कैरेक्टरिस्टिक्स। अब आ जाते हैं इसकी अच्छाई और बुराई, अपना एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस। तो एडवांटेजेस क्या है, जैसे अभी अपन ने देखा कि नो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस, ठीक है, लार्ज बैंडविड्थ। अब ये एट ए टाइम वो हमने बात की थी बाल्टी वाली, तो इसकी बाल्टी काफी बड़ी है बाकी केबल से, तो ये बैंडविड्थ ज्यादा प्रोवाइड करता है, एक टाइम पे ज्यादा डेटा ये होल्ड भी कर सकता है और उसको ट्रांसमिट भी कर सकता है, ठीक है। नो क्रॉस टॉक्स, अब जब इंटरफेरेंस नहीं होगा तो क्रॉस टॉक कैसे होगा, ठीक है। फिर फोर्थ वाला क्या है, <clears throat> signals at higher data rates can be sent. अब तुमने देखा इसका डेटा रेट क्या है, 100 Mbps से 2 Gbps तक, तो तुम्हारा डेटा रेट कंपैरेटिवली काफी बढ़ गया है बाकी केबल से।
फिफ्थ क्या है, रिपीटर्स are not required. ये सब हमने पॉइंट्स पढ़ लिया ऑलरेडी, बस इसको एडवांटेजेस में तुमको नोट डाउन करने हैं वापस, बस ये याद कर लेना, ठीक है। अब आ जाते हैं इसके डिसएडवांटेज पे। तो जो इसका इनिशियल कॉस्ट है वो इनकर होता है बहुत ज्यादा होता है। क्यों? क्योंकि इसका इंस्टॉलेशन महंगा है, ये आता महंगा है। तो जो इनिशियल कॉस्ट पड़ता है ना एक पर्टिकुलर एसोसिएट को जो इसको इंस्टॉल कर रहा है, उसके लिए इनिशियल कॉस्ट काफी बढ़ जाता है बाकी केबल्स के इंस्टॉलेशन से। और connecting fibre cable is a difficult job. अब दो फाइबर केबल को जब तुमको मिलाना है तो वो एक काफी टीडियस जॉब होता है, क्योंकि देखो तुम लोग भी इतना इमेजिन कर सकते हो कि जब दो वायर मिल रहे हैं और उसमें से लाइट सिग्नल्स पास हो रही है, तो इनकेस अगर टेढ़ा हो गया, थोड़ा अलग दूर हो गया, तो वो तो पूरा डेटा लॉस हो जाएगा। तो प्रॉपर अलाइन करना पड़ेगा हमको उन दोनों वायर्स को, उसका एग्जैक्ट डॉट टू डॉट अपने को कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा उसको। तो जब दो वायर्स को हम कनेक्ट करते हैं ना, तो वो काफी टीडियस प्रोसेस है और काफी डिफिकल्ट जॉब है। तो ये इसका एक मेजर डिसएडवांटेज है, ठीक है। तो गाइस ये था वीडियो fiber optics का पार्ट 1।